नमस्कार, प्लस में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ राजकृष्णन। आज हम बात करेंगे प्राकृतिक आपदा के बारे में, इंसान का दिया हुआ आपदा कहें या फिर हम कहें चुनाव को लेकर के जो अभी सरगर्मी है, लगातार राजनीति चरम पे है। एक तरफ जहाँ कोरोना महामारी को लेकर के पूरे देश में हाहाकार मचा हुआ है और बिहार तो खासकर इस वक्त हम बिहार में हैं और जान सकते हैं कि आप तस्वीर भी कई सारे अस्पतालों का निकल के आ रही है कि जो दुर्दशा है, जो बदहाली है, वो किसी से छिपा नहीं है। इसे लेकर के स्पेशल केंद्र की भी टीम बिहार आई, दौरा की, और उन्होंने भी साफ तौर पे कह दिया कि व्यवस्था जो है वो बिल्कुल नीरस है और बिल्कुल बदहाल है यहाँ का अस्पताल। और दूसरी तरफ अगर हम बाढ़ की बात करें तो बाढ़ से भी स्थिति भयावह है। मतलब मिला जुला के कहें तो कहें कि 2000 ये जो 20 है साल, वो काफ़ी बिहार के लोगों के लिए खासकर सबसे ज़्यादा बुरा है, क्योंकि यहाँ व्यवस्था ही नहीं है, सबसे बड़ी बात यह है। और इन्हीं सब मुद्दों को लेकर के इस वक्त हमारे साथ मौजूद है भारतीय मित्र पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष धनेश्वर महतो जी हैं और चुनाव की तैयारियां भी कर रहे हैं, चूंकि चुनाव आयोग भी बोल रही है कि हम चुनाव की तारीखें नहीं टालेंगे। तो आप बताइए सर, चुनाव आयोग कह रहे हैं कि हम चुनाव की तारीखें नहीं टालेंगे, आखिर ऐसा क्यों? मतलब कोरोना महामारी के बीच चुनाव कराना क्या जरूरी है?
मैं नहीं समझता हूँ अभी चुनाव जरूरी है, और यदि ऐसा चुनाव आयोग ने कहा है तो निश्चित ही भारतीय जनता पार्टी के इशारे पे कहा है, क्योंकि अभी चुनाव आयोग भारतीय जनता पार्टी की गोद में बैठ के फैसले लेती है, वो अपने डिसीजन नहीं रहता है चुनाव आयोग का, जे कि एक स्वतंत्र डिपार्टमेंट है, कोई भी सरकार का दबाव उस पर काम नहीं करना चाहिए। लेकिन अब इसका मैं आपको उदाहरण बता रहा हूँ क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ। पूरा विपक्ष भारत का यह कह रहा है निर्वाचन आयोग से कि आप बैलेट पेपर पे चुनाव कराइए, हमें विश्वास नहीं है ईवीएम पे। लेकिन उसके बाद एक भारतीय जनता पार्टी वर्तमान में अभी ईवीएम की समर्थक है, लेकिन यही भारतीय जनता पार्टी, आपको बता दूँ, नरेंद्र मोदी ने ईवीएम का विरोध किया हुआ है, आडवाणी जी ने सबसे पहले ईवीएम का विरोध किया था क्योंकि तब वो सत्ता से बाहर थे। लेकिन आज ईवीएम का फायदा इनको नजर आ रहा है तो ईवीएम अच्छा है, कल कांग्रेस को फायदा नजर आ रहा था तो ईवीएम, मतलब सत्ता से बाहर है तो ईवीएम खराब है, सत्ता में है तो ईवीएम अच्छी है, कुछ तो दाल में काला है। और जब सारी विपक्षी पार्टियाँ ये कह रही है कि ईवीएम पे हमें भरोसा नहीं है, और सोचने की बात है, चाइना इतना बड़ा देश, जापान इतना बड़ा देश, अमेरिका इतना बड़ा, टेक्नोलॉजी में नंबर वन है ये सारे देश अपनी अपनी जगह पे। जब ऐसे देश के अंदर, इंग्लैंड के अंदर आपको ईवीएम पे चुनाव नहीं होता, तो क्या भारत में कोई अनोखा मशीन पैदा कर दिया, इतना टेक्नोलॉजी में आगे हो गया? ये ईवीएम लेते कहाँ से हैं, कहाँ से आती है इसकी मशीनरी?
जापान से, चाइना से, अमेरिका से, यही तीन देश से। तो जब ये इन देश के ही आदमी चुनाव उस पर नहीं कराते तो फिर भारत में ही क्यों? और ऐसी क्या चीज है नरेंद्र मोदी की टीम की कि नहीं ईवीएम सही है? इसका मतलब कुछ तो दाल में काला है। और सिंगल एक भारतीय जनता पार्टी के सपोर्ट में निर्वाचन आयोग खड़ा होता है, तो किसके इशारे पे निर्वाचन आयोग काम कर रहा है, इससे स्पष्ट होता है। अभी सभी विपक्षी दलों ने यदि निर्वाचन आयोग को पत्र लिख के यह कहा है कि अभी चुनाव टालने की जरूरत है, और चुनाव आयोग कह रहे हैं कि नहीं हमें अभी चुनाव कराना है, तो इसका क्या मतलब है? लोग मर जाए, चुनाव जरूरी है।
अभी जो स्थिति है एक बहुत बड़ी विपदा है कोरोना महामारी, और आप देख सकते हैं कि जांच भी उस स्तर से नहीं हो रही है। बिहार राज्य की काफ़ी किरकिरी हो रही है, अस्पतालों की जो व्यवस्था है वो काफ़ी बदहाल है, लोग घरों से नहीं निकल रहे हैं। और ऐसे समय में अगर आप चुनाव कराते हैं तो एक आम पब्लिक भी विरोध कर रही है, राजनीतिक विपक्ष के जितने लोग हैं वो विरोध कर रहे हैं, सत्ता पक्ष में बैठे कुछ लोग भी विरोध कर रहे हैं, उसके बावजूद इनकी जिद है कि नहीं हम टाइम पे ही करवाएंगे। तो टाइम पे करवाएंगे तो फिर वोटिंग कैसे होगी?
अब यही तो सोचने की बात है। एक तरफ कहते हैं डिस्टेंशन का पालन करें, अगर एक बूथ के ऊपर मान के चलिए 300 आदमी लाइन में जाके खड़ा हो गया या 200 आदमी लाइन में खड़ा हो गया, तो यदि तीन तीन हाथ की दूरी बना के खड़े होंगे तो कितने किलोमीटर की लाइन लगेगी? ये बहुत बड़ा प्रश्न है। और यदि उस लाइन में लगने से महामारी फैलती है तो इसका जिम्मेदार कौन? निर्वाचन आयोग अपने आप अपने सर पे लेगा या भारतीय जनता पार्टी अपने सर पे लेगी?
कोरोना महामारी से अभी जो हालात हैं, इस हालात में तो सरकार कहीं दिख ही नहीं रही है, तो वो वोट की चिंता, वोट देने वालों वोटरों की चिंता कैसे करेगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन की चिंता रहती है और बाकी में न प्रदेश की चिंता है, न देश की चिंता है, न जनता की चिंता है। इनको चिंता है तो बस कैसे हमें सत्ता प्राप्त करनी है, ताकि सत्ता में रहेंगे तभी तो हम मनमाना करेंगे, तभी तो हम लूटेंगे।